ये फोटो याद है आपको? आर्यन खान के साथ इस आदमी की फोटो तब वायरल हुई थी जब आर्यन नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी एनसीबी के ऑफिस में थे। उस वक्त जांच पड़ताल करने के बाद ये पता चला कि इस आदमी का नाम है KP Gosavi और उस वक्त सबकी नजरें सिर्फ आर्यन के ऊपर थी, इसलिए केपी के ऊपर किसी का ज्यादा ध्यान नहीं गया। लोगों को क्या पता था कि केपी ही के इशारों पर यह सब कुछ हो रहा है। कैसे बताऊंगी आज मैं। Hello and welcome to Uncut, मैं हूं आपके साथ आशीष सिंह। सबसे पहले खबर क्या है वो जान लेते हैं। तो एक बार फिर से आर्यन खान ड्रग्स केस का जिक्र हो रहा है, लेकिन इस बार मामला आर्यन खान का नहीं बल्कि जांच कर रहे ऑफिसर Sameer Wankhede और KP Gosavi के कारण हो रही है। Actually Aryan Khan drugs case में KP Gosavi का नाम सामने आया था, जिसे क्रूज शिप ड्रग केस में एनसीबी की ओर से शामिल किया गया था। अब इस बात का खुलासा हुआ है कि एनसीबी ऑफिसर Sameer Wankhede के साथ KP Gosavi ने आर्यन खान के परिवार से 25 करोड़ रुपए की जबरन वसूली करने की योजना बनाई थी। केपी चर्चे में तब आया जब एनसीबी कार्यालय के अंदर आर्यन खान के साथ उसकी एक सेल्फी वायरल हुई थी। अब जानते हैं कि ये KP Gosavi है कौन और उसका इस केस से क्या लेना देना है। तो गोसावी मुंबई क्रूज ड्रग्स मामले में नौ गवाहों में से एक है जिसकी जांच एनसीबी ने की थी। KP Gosavi ने एसआईटी को दिए गए अपने बयान में बताया था कि सेल्फी उसने इसलिए ली थी ताकि वो अपने फ्रेंड्स के सामने इस फोटो को फ्लॉन्ट कर सके। CBI ने एफआईआर में यह दावा किया है कि केपी ने आर्यन खान के परिवार से ड्रग्स केस मामले में 25 करोड़ रुपए वसूलने की योजना बनाई थी। वहीं गोसावी को 2021 में एक आदमी को ठगने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। इस संबंध में पुणे के चिन्मया देशमुख ने शिकायत दर्ज कराई थी कि गोसावी ने मलेशिया में उसकी नौकरी दिलाने के नाम पर उससे तीन लाख रुपए से ज्यादा की ठगी की है। वहीं अब बात यह सामने आई है कि CBI ने गोसावी और उसके सहयोगी डिसूजा ने Sameer Wankhede की ओर से आर्यन खान के परिवार से 25 करोड़ रुपए वसूलने की साजिश रखी थी और वो भी on behalf of Sameer Wankhede. लेकिन बाद में 25 करोड़ की जो घूस है वो 18 करोड़ पर फिक्स हुई थी। वहीं कुछ दूर तक प्लान सक्सेसफुल भी हो गया था, जिसके बदले 50 लाख रुपए ट्रांसफर भी हो गए थे, लेकिन कुछ देर बाद ये पैसे केपी की तरफ से वापस कर दिए गए थे। सिर्फ इतना ही नहीं, Sameer Wankhede ने आर्यन के खिलाफ अपनी कार्रवाई में KP Gosavi को फ्री हैंड दिया था। ऐसा लग रहा था कि गोसावी ही एनसीबी के कोई अधिकारी हैं। दूसरी तरफ अब तलवार जो है वो Sameer Wankhede के ऊपर भी लटक रही है। दरअसल एनसीबी के पूर्व अधिकारी Sameer Wankhede के खिलाफ 12 मई को भ्रष्टाचार के मामले में केस दर्ज हुआ है। अब एनसीबी की ताजा रिपोर्ट में बताया गया है कि समीर ने जब विदेशी यात्रा पर खर्च हुए पैसों का हिसाब मांगा तो उन्होंने कोई भी सही जवाब नहीं दिया। उन पैसों के सोर्स के बारे में कोई जानकारी नहीं दी। पता चला है कि डिपार्टमेंट की जानकारी के बिना Sameer Wankhede एक प्राइवेट संस्थान के साथ महंगी घड़ियों की बिक्री और खरीद में भी शामिल हैं।
अब एक बार जाते जाते आपको ये भी बता देते हैं कि ये जो क्रूज शिप का जो मामला था, ड्रग्स का जो पूरा केस था, वो क्या था। तो 2 अक्टूबर 2021 की बात है जब मुंबई के क्रूज शिप पर एनसीबी ने रेड मारी थी। एनसीबी को क्रूज शिप पर रेव पार्टी होने की जानकारी मिली थी और इस मामले में आर्यन खान के साथ टोटल 19 लोगों को गिरफ्तार किया गया था। हालांकि छापे के दौरान मौके से छह लोग ही पकड़े गए। इस मामले में एक आरोपी को छोड़कर बाकी सब जमानत पर बाहर आ गए थे। वहीं गिरफ्तारी के बाद आर्यन खान को तीन हफ्ते से ज्यादा का समय जेल में बिताना पड़ा था और एसआईटी जांच के बाद आर्यन को 6 नवंबर को जमानत दे दी गई थी। इस केस पर Sameer Wankhede काम कर रहे थे और उसी महीने Sameer Wankhede का तबादला भी कर दिया गया था। तो यही अब फिर से ये मामला खुला है जहां पर अब बहुत सारी जो परतें हैं वो धीरे धीरे करके रिवील हो रही हैं और अब बात यहां पर आकर के रुकी है कि KP Gosavi का ही ये पूरा प्लान था 25 करोड़ रुपए ShahRukh Khan से, उनके पूरे परिवार से लेने का। इस पूरे मामले में जो भी अब आगे अपडेट होगा वो uncut के ऑडियंस को सबसे पहले मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको uncut को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना होगा। मैं थी आपके साथ आशी सिंह।